जैहिन मैं वे सिंग टेवती और आज हम बात करने वाले हैं कि फिजीकल कि आपके पास एक या दो दिन बचे हैं ठीक है मरलब आज ही फिजीकल है मरलब कल आपका फिजीकल है और आज अपका रेश्ट वाला दिन है तो अब क्या खाना है क्या पीना है क्या करें एक दिन पहले सबसे मेन चीज यही आ रहा है क्या करोगा तो वीडियो इस टोपिक पर लिका आया हूं उसमें मैं आपको आपको कोई साइट इफेक्ट वाले चीजे सॉसल मीडिया पर नहीं दालूंगा जिनका कोई साइट इफेक्ट नहीं है वह आपको यूज करने दूंगा कि दूसरा आते हैं डाइट तीसरा आते हैं क्या हमको करना है पूरे दिन पर क्या आप करना है अगर आप पे फिजीकल के एक दिन पहले तो बिल्कूल बिल्कुल भी वर्काउट मत करना पूरा प्रोपर तरीके से रस लेना अगर रस नहीं लोगे वर्काउट करने जाओगे यह सोच हो कि टाइम कम तो हुआ है अब टाइम कम करेंगे तो एक दिन में भीया कुछ नहीं होने वाला जब पूरे डेट-डेट साल दो-दो साल कुछ नहीं होता है एक दिन में कुछ नहीं होने वाला एक दिन विल्कुल भी वर्काउट मत करो रेश्ट करो क्या पता अगले दिन फिजिकल बोड़ी बहुत अच्छी चलने लगए पानी प्यों इलेक्ट्रोल का पानी पी सकते हो इलेक्ट्रोल आता है इलेक्ट्रोल का पानी तो पर बात करेंगे पर उससे पहले थोड़ा में में चीज लेना सुखी बिल्कुल नहीं लें सुखी आलू सब्जी आलो की सब्जी बिल्कुल मत खाना गलती से भी मत खाना पेट खराब हो जाएगा रनिंग करते समय अजीब सा लगेगा जितनी भी मलब लिक्विट चीज उससे body active रहती है ठीक है और खाने में दाल हो गया ठीक है सलाध हो गई चावल हो गई एक दिन पहले अच्छो से चावल कोई दिकक्त नहीं हो इसमें नो प्रॉब्लम कोई डाबड निया चावल बहुत अच्छी चीज है ठीक है ढूब में अच्छे काम आते हैं और सबसे म करते हैं फिजिकल से एक दिन पहले रात के समय की और एक सुभ़े के समय की ठीक है फिजिकल वाले दिन सुभा के समय रात को यापको थोड़ा भुट मीठा कहलें है उस से काफी जादा कैलरी मिलेगी आपको अच्छा फीलोगा पोजिटिव हो गये ठीक है और सब बोडी जो रहेगी ठीक है वर्काउट तो बिल्कुल नहीं करना मैंने समझा दिया पानी सबसे ज्यादा पीना है सोते समय भी पानी पीना है ठीक है किलियर कर दूँ और हाँ धान रखना अगर रेस्ट नहीं करा तो आपका फिजिकल चांस बहुत कम हो जाएगा रेस्ट अच्छे से करन आपका है पांच बजे और एंट्री चार बजे तो बहले ही दो बजे पोच्छो पर बारा मजे मज़े पोच्छो ना उससे ही होगा कि आपकी रात की नीन जो है खराब रहेगी और नीन खराब होने कब आलस पन चिड़ चिड़ पन रणिंग अच्छे से नहीं होगा उससे प्रोगलम क्रीट होगा तो रेश्ट कर लेना अपना हिसाब से बना लेना कि छे बजे सो जाओं सामको आज जल्दी सो जाओं कैसे भी हिसाब बना ले ठीक है फिर आते हम मॉर्णिंग में और सुबह मॉर्णी में बिलकुल भी चाय वगएरा ठीक है दूद हो गया दूद ह उच्व ले सकते हो रहाए कि यह पर आपको पता है कि वी दो तीन घंटे तो अपने जूस ले और नारियल पानी ले लो बहुत अची चीज सी जीज तने बौत अची चीज bathing और हां सुबह भी थोड़ा बहुत मीठा का लेना स्पंच वाले रजगुल आराम से खापी के जाना थोड़ी बहुत जादा नहीं खाने चार पाच नहीं खाने एक दो एक दो सामको भी एक-दो और सुबह भी ऐसी एक-दो एक-दो ठीक है फिर आते हैं अब कि फिजिकल का ट को लिए पीना है तो रसकाना है हलका सा प्यास भी नहीं लगना चाहिए आपको फिर दोबर ऐसी करते रहे ना इससे यह आपको पेड़ भरे भी नहीं पेड दुखेगा भी नहीं जो प्रॉलम किरियेट नहीं होगा आपका पानी जो है डाजस्ट जल्दी से ओजाएगा ठीक प्रॉब्लम और चोपलेट के जाना अपने साथ फिजिक लोने से आधे गंटे पहले आपको चार-पांच पीस खा ले नहीं है चोकलेट की डेरी मिल कोई कितक वगर यह सम्द लेके जाना सिर्फ डेरी मिल और वह भी दस वाले कभी ओर यूद डेरी मिल लेके जाओ यह इतने तो क्या करना है चोकलेट आपको 4-5 पीस ले लेना है और फिजिकल इस्टार्ट होने से 10 दस मिनट फेले आपको एक पीस खाले ले ना चोकलेट का और फीस खाने के पांच मिनिट बाद थोड़ा सा पानी पी ले ना क्योंकि फिर मूँ चिप चिपा रहता है तो थोड़ा सा पानी पी ले नहीं और फिर अपने फीजिकल देने जब अब आते हैं मेन चीज इंजक्षन पे, इंजक्षन लबा सकते हैं, नियुरभीन फोर्ट मैं रियाली बता रहा हूं मसल्स को तोड़ा अच्छा रखता है, क्या होता है जो आप रुनिंग करता है तो नियुरभीन फोर्ट फोड़ा सा सपोर्ट कर देता है कि हां भै, अगर कि एक किलोमेटर पर भरने की है तो वह 1200 तक करवा देता है तो फिजिकल से एक दिन पहले नियुरविन पहले चीज बता दूं वह थोड़ी थंडी होती है तो गरम चीज खाना अगर तो यह नहीं होने वाला पॉजिटीव रहो तो ही होगा सबसे में चीज क्या है खुद को मोटिवेट रखना सिसे में देखте बात करना मैं कर सकता हूं मैं कर सकत coordin न अपने सफब्सक्राइब करता हूं एस वीडियो में उम्मैद करता हो आप छीतने की तुन समझ गए होंगे लाइक कर वीडियो को चयानल सब्सक्राइब कर टीक है, मिलते नेक्स वीडियो में, जै